हेलो एवरीवन विल्कम बैक टू अपनी परिक्षा मेरा नाम है दिश्या सो गाइज इस वीडियो में मैं आप लगो के बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दों के बारे में बात करना चाहती हूं जो की है एससी का नॉटिफिकेशन जो की अभी तक आउट नहीं करा गया है तो इसके पीछे की क्या वज़ा है आखिरकार मैं आपको शुरुआत से बताती हूं according to our government उन्होंने ऐसा कहा था कि CET का नॉटिफिकेशन आएगा 2020 में जिसके तहट 2020 के सारे examination और upcoming मतलब उसके बात से सारे के सारे examination एक बार में होंगे चाहे वो banking का हो चाहे वो SSC का हो चाहे वो railway का हो इससे traveling का expense बचेगा बच्चों का जो है वो time भी बचेगा और भी बहुत सारी चीज़े multiple fees नहीं देनी पड़ेगी जिस हिसाब से देखा जा रहा है 2020 में आ गया था आपका coronavirus जिसकी वज़े से इसको postpone कर दिया गया था बट किस समय तक ये नहीं पता हर जगह आपको article देखने को मिलता है कि 2021 में CET आएगा CET आएगा इन फैक्ट आपको हम भी बार-बार अपडेट करते रहते हैं बहुत सारी टीचर्स की CET आएगा तो आप तयारी कीजिए बट जब तक एक real notification नहीं आएगा तब तक काम कैसे बनेगा आखिरकार QMATS वाले निखिल गुपता सर ने इसके लिए बोला कि अगर हम लोग ready हैं जैसे कि Twitter campaign करने पे आप लोगों को group D की date देखने को मिल गई इतना बड़ा campaign किया गया था जिसकी वज़ा से railway को ये step लेना पड़ गया प्लस आपका जो RRB NTPC का exam हुआ था उसकी date भी announce कर दी गई है कि result कब तक आएगा सो क्यों ना एक SSC के लिए campaign करा जाए जिसके अंदर CPO का notification, STNO का notification, CHSL का notification मांगा जाए SSC कब out करने वाला है, मतलब बच्चों की उम्मीदे तूटती जारी है, लेकिन आप लोगों को कोई भी notification नहीं देना है SSC के लिए बहुत easy है notification नहीं निकलना, बट उतना ही ज्यादा बच्चों के लिए tough है survive करना जिसमें उनके parents की hope बंदी हुई है कि हमारा बच्चा job करेगा, हमारे बच्चे के पास एक vacancy होगी, वो बच्चा हमारे लिए हमारे होता है कि generation आगे बढ़ाएगा बट उस parents को क्या पता कि सरकार यहाँ पर पता नहीं कौन सा game खेल रही है, CET के नाम का जिसका कोई अता पता नहीं है अगर बात करी जाए तो SSC अपने नियमित तौर से नहीं चल रहा है, banking अपने नियमित तौर से अपने सारी vacancies को out कर रहा है, paper भी ले रहा है, result भी दे रहा है, vacancies को भरा भी जा रहा है railway की बात करी जाए, वो तो इतना पीछे है कि 2019 की vacancy को अभी तक fill कर दे, उसका paper ही ले ले, बहुत बड़ी बात होगी इस sense में बच्चा इतना demotivate है, तो अब मुझे आप लोगों के comment section में answers चाहिए कि हम लोग Twitter campaign के साथ क्या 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 कर सकते है जैसे कि मैंने idea लगाया है कि हम लोग ज्यादा से जादा letters लिखेंगे, grievance डालेंगे इस बार क्योंकि सिर्फ Twitter campaign से काम नहीं चलेगा, और मैं चाहूंगी कि ये वीडियो अभी नए सर तक पहुँचे, मेरी उनसे दर्खवास है कि प्लीज वो इसके लिए कुछ steps ले, क्योंकि बच्चों का भविश्य कहीं न कहीं teachers के हाथ में होता है और वो एक SSC के लिए बहुत ही उंदा teacher है, एक बहुत ही अच्छे सबके मित्र है एक तरीके से देखा जाए जिस दिन Twitter campaign के साथ साथ grievance भी डाले जाए हर जगा पे चाहे वो आप लोगों की CMs को हो, ताकि आप लोगों की state की vacancies आए चाहे वो आप लोगों की राजस्थान की हो, हर्याना की हो, दिल्ली की हो और मतलब SSC भी अपनी vacancies को निकाले सबसे important अभी ये है कि SSC अपना notification आउट करें उसके बाद state का भी देख लेंगे, लेकिन मैं चाहूंगी कि जैसे कि QMats वाले सर, निखिल गुपता सर ने बोला है उसके साथ साथ हम अभीनाय सर को भी बोले, हम लोग और जैसे रेमो सर को भी बोले ताकि वो लोग सामने आए, हम लोग आप लोगों के साथ है मैं ये कहूंगी, मेरी side से जितने भी मेरी family है अपनी परिक्षा की जो भी जितने भी सबस्क्राइबर्स है, सब के सब हम लोग मिलके इसमें अगर एक पहल करेंगे, तो definitely change आएगा और SSC को जनवरी तक एक notification देना पड़ेगा, एक वजा की vacancies कब तक आएंगी आखिर कार कब आएंगी, अगर हम बात करें, CPU को notification जुलाई में आना था, नहीं आया स्टेरो को notification अक्टूबर में आना था, नहीं आया अगर बात करें, CHSL की उसका भी notification आना था, नहीं आया तो आखिर का notification कब आएगा, आप 2021 की vacancies निकालिए, जैसे की banking ने निकाली है बाकी और चीजों को देखेंगे, इसलिए मेरी दर्ख्वास से, QMATS वाले सर से और अभिनाय सर से कि हमें जल्द से जल्द इसके regarding कोई ना कोई step लेना चाहिए मिलके, as a teacher, जितने भी लोग आप लोगों के लिए content create कर रहे हैं, जितने भी लोग आपको पढ़ा रहे हैं जो भी कर रहे हैं, सबको साथ आकर एक step लेना पड़ेगा, एक दिन चुनना पड़ेगा, और भी बहुत सारी चीज़े हैं हम साथ में discuss करेंगे, जैसे कि QMATS वाले सर ने डाला हुआ है, कि कब आएगा notification, SSC अपनी मर्जी खेल रहा है अब हम लोगों को भी अपनी मर्जी से कुछ steps लेने होंगे मिलता आने वाली बहुत सारी videos में, अपना ध्यान रखें, टेके